Welcome to Study Channel. मेरा नाम है Mohammad Qaiser. SSC MTS 2024 के लिए आवेदन की प्रक्रिया चल रही है। पूरा Form kaise भरना है मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, एक बार क्लिक करके आप चाहें तो देख सकते हैं। साथ ही साथ सिग्नेचर कैसे अपलोड करना है इसका भी वीडियो बना दिया गया है, तो इस वीडियो का भी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ मैं पिन कमेंट में भी सिग्नेचर अपलोड करने का जो वीडियो है उसका लिंक दे दूंगा, क्योंकि इसमें भी बहुत सारे बच्चे परेशान हो रहे हैं। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आपको अपना लाइव इमेज कैसे कैप्चर करना है, कैसे आपको अपना फ़ोटो अपलोड करना है, क्योंकि इसमें काफ़ी बच्चों का कमेंट आ रहा था कि हमें दिक्कत हो रही है। ठीक है, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। फ़ोटो अपलोड करने से पहले कुछ चीज़ों का हमें ध्यान रखना है, कुछ यहाँ पर इंस्ट्रक्शन है, इसे हमें पढ़ना होगा। उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे फ़ोटो अपलोड करेंगे मोबाइल से और लैपटॉप कंप्यूटर दोनों से। ठीक है, तो सबसे पहले ये बताया गया है यहाँ पर कि फ़ोटो अपलोड करने से पहले आपको ध्यान रखना होगा कि आपका जो बैकग्राउंड हो वो बिल्कुल प्लेन हो, बहुत सारी बैकग्राउंड में चीज़ें नहीं दिखनी चाहिए। एक प्लेन कोई पर्दा हो, कोई कपड़ा हो या वॉल हो, तो आप ऐसा एक बैकग्राउंड चूज करेंगे, प्लेन बैकग्राउंड। ठीक है, और चेहरे पर आपके अच्छे से लाइट आए ताकि आपका चेहरा साफ-साफ दिखे। ठीक है, उसके बाद आपको ये इंश्योर करना है कि कैमरा आपके आई लेवल पर हो, आपकी नज़रें कैमरे पर होनी चाहिए, इधर उधर आपको नहीं देखना है। ठीक है, स्ट्रेट आपको कैमरे की तरफ देखना है। ठीक है, पूरा चेहरा आपका साफ-साफ फ़ोटो में आना चाहिए और आप कैमरे से बहुत दूर ना हो, बहुत नज़दीक ना हो। फ़ोटो अपलोड करते समय आप कैप ना पहने हो, ठीक है, मास्क ना लगाए हो, ग्लासेस वगैरह आप ना पहने हो। तो आपको पता है दोस्तों कि फ़ोटो अपलोड नहीं करना है एसएससी की इस वाली नई वेबसाइट पर, आपका डायरेक्ट लाइव इमेज ये खींचता है, कैप्चर करता है। ठीक है, तो फ़ोटो कैप्चर करने से पहले इन बातों का ध्यान रखना है। यदि आपने फ़ोटो में कोई गलती की तो आपका फ़ोटो रिजेक्ट हो जाएगा और इसकी वजह से आपके फॉर्म पर भी प्रॉब्लम आएगा। तो आपको फ़ोटो अपलोड करते समय सावधानी बरतनी है। फ़ोटो खिंचवाते समय आप अपने कानों में कोई भी ईयरफोन या कोई भी ऐसी डिवाइस नहीं लगाए होने चाहिए, आपकी कान दोनों साफ-साफ फ़ोटो में दिखना चाहिए। ठीक है, इतनी बातों का आपको ध्यान रखना है। उसके बाद फिर सिंपल आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, कैप्चर लाइव फ़ोटो, आपको इस पर क्लिक करना है। ठीक है, यदि आप कंप्यूटर से फॉर्म भर रहे हैं, उसमें यदि कैमरा लगा हुआ है, पीसी में यदि जो वेब कैम लगा होता है वो इंस्टॉल है, तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका कैमरा ओपन हो जाएगा। ठीक है, या फिर लैपटॉप यूज कर रहे हैं तो लैपटॉप में इनबिल्ट कैमरा होता ही है, तो आपका कैमरा यहाँ से ओपन हो जाएगा। लेकिन यदि आप मोबाइल से फॉर्म भर रहे हैं या कोई ऐसा डिवाइस जहाँ पर कैमरा ओपन नहीं हो रहा है, तो फिर आप ऐसे में परेशान हो जाएंगे, आप यहाँ पर वेबसाइट से फॉर्म फिर नहीं भर पाएंगे। आजकल लगभग स्टूडेंट मोबाइल से फॉर्म भर लेते हैं, तो ऐसे में यदि आप मोबाइल से फॉर्म भर रहे हैं तो आपको एक ऐप इंस्टॉल करना होगा, प्ले स्टोर में अवेलेबल है माई एसएससी नाम से। ठीक है, तो उसकी सहायता से आप बड़े आसानी से अपना फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। मेरा तो रिकमेंडेशन यही आपको रहेगा कि आप फ़ोटो मोबाइल से ही अपलोड करिए, क्योंकि मोबाइल के कैमरे काफ़ी अच्छे होते हैं और आराम से आप अपना फ़ोटो अपलोड कर लेंगे। ठीक है, तो इसके लिए हमें जाना होगा प्ले स्टोर में। तो प्ले स्टोर ओपन करिए, यहाँ पर माई SSC नाम का एक ऐप है, आप इस पर क्लिक करिए, इसे इंस्टॉल कर लीजिए, ओपन करिए। इस प्रकार का यूज़र इंटरफेस आएगा। आपको सिंपली यहाँ पर अपने डिटेल्स फिल करके लॉगिन हो जाना है। यूज़र नेम में आप वही SSC वाला रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे, पासवर्ड आप अपना SSC वाला एंटर करेंगे और फिर सिंपल लॉगिन होंगे। ठीक है, तो मैं यहाँ से लॉगिन हो जाता हूँ। लॉगिन होते ही आपको MTS का ऑप्शन दिख जाएगा, जहाँ पर कैप्चर का ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक करना है। कुछ इंस्ट्रक्शन आएंगे, एक बार इसे आप देख लीजिएगा। जैसे यहाँ पर सबसे पहला वाला फ़ोटो बताया गया कि ऐसा फ़ोटो अपलोड नहीं करना है जहाँ पर चेहरे पर लाइट ना हो, चश्मा लगाकर फ़ोटो अपलोड नहीं करना है, मास्क लगाकर फ़ोटो अपलोड नहीं करना है। सबसे बेस्ट फोटो ये है, आपको इस प्रकार का फोटो अपलोड करना है। तो यहाँ पर कैमरे का आइकन है, क्लिक करेंगे, आपके मोबाइल का कैमरा ओपन हो जाएगा और आप यहाँ से अपना एक अच्छा सा इमेज कैप्चर करेंगे। कैप्चर का बटन आपको दिख रहा है। ठीक है, तो ये सिंपल सा प्रोसेस है। मैंने यहाँ पर कैप्चर पर क्लिक किया, एक फ़ोटो मेरा यहाँ कैप्चर हुआ है। थोड़ा सा पेज प्रोसेस होगा, लेकिन एक यहाँ पर एरर आ गया कि आप कैमरे के बहुत नज़दीक हैं, तो आपको ट्राई अगेन पर फिर से क्लिक करना होगा। थोड़ा सा दूर हो जाते हैं और फिर एक इमेज अपना यहाँ से कैप्चर करते हैं। ठीक है, ये देखिए फोटो हमारा बिल्कुल सही है। फोटो अपलोडेड सक्सेसफुली का ऑप्शन आ गया। अपलोड पर क्लिक करेंगे, ये फोटो अपलोड हो जाएगा। यदि कोई दूसरा एरर आता है तो उस हिसाब से फिर आप अपना फोटो कैप्चर करेंगे। सिंपली अब आपको यहाँ पर रिटर्न का ऑप्शन आएगा, क्लिक करना है और फिर आपको वेबसाइट पर वापस से जाना है। सक्सेसफुली हमारा फोटो अपलोड हो गया। अब हम वेबसाइट पर आएंगे, हमारा फोटो यहाँ पर दिख जाएगा जो हमने अभी अभी कैप्चर किया था। ठीक है, और यदि आपको ब्राउज़र से ही अपना फ़ोटो अपलोड करना है डायरेक्ट यहीं पर क्लिक करके, तो यदि आपका कैमरा ओपन हो रहा है तो आप यहीं से कैप्चर Live Photo पर क्लिक करके डायरेक्टली अपना फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। और यदि आप मोबाइल यूज़ कर रहे हैं तो माई SSC ऐप के ज़रिए आप कर लीजिए, कहीं से कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी आप सभी लोगों के लिए। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.